राधे राधे मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप सभी? मुझे उम्मीद है आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे, खुश होंगे और मस्त हो गए एकदम, अच्छे से अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे होगे। तो अभी बज रहे हैं सुबह के पाँच, आज मैं उठने में थोड़ा सा लेट हो गई हूँ, क्यों वो मैं आपको बाद में बताऊँगी। तो सबसे पहले मैं बना रही हूँ सब्जी। सब्जी में मैं लौकी की सब्ज़ी बना रही हूँ इनके टिफ़िन में पैक करने के लिए, लंच के लिए। तो सरसों के तेल में ही बनाती हूँ मैं, उसमें मैंने थोड़ा सा जीरा डाल लिया है और <coughs> हींग डाल ली है और प्याज और हरी मिर्च डाल दी है। अब प्याज फ्राई फ्राई हो रही है, उसको ब्राउन होने तक तो फ्राई करूँगी। उसके साथ ही मैं लंच के लिए सलाद काट करके पैक कर दे रही हूँ। तो उसमें मैंने खीरा काटा है और टमाटर काटूँगी। टमाटर के जो बीज है उनको मैं निकाल दूँगी क्योंकि ये डाइजेस्ट तो वैसे भी होती नहीं है, तो सिर्फ टमाटर को ही काट के रखूँगी। और आज मैंने सोचा था कि अच्छे से आप सभी के साथ morning routine शेयर करूँगी, तो पूरा तो नहीं लेकिन जितना मुझसे हो पाया उतना मैं कर दूँगी, क्योंकि आज मेरी तबीयत बिल्कुल भी ठीक नहीं है। इतना जुकाम, खांसी, बुखार है और रात भर बुखार रहा है, लेकिन जो आपको करना है वो तो आप ही को करना है, है ना, तो वो वाली बात हो जाती है। और पूरे सर में दर्द, बॉडी में इतना पेन हो रहा है ना, ऐसा लग रहा है जैसे पक जाती है ना जब दुखती है बॉडी उस तरीके से। तो सलाद काट करके मैंने रख दिया है। अब मैं प्याज को देखूंगी, वो अच्छे से फ्राई हो गई है। तो मैं जो टमाटर काट करके रखे थे एक टमाटर में, उसको डाल दूंगी और गैस को मैंने सिम कर दिया है। और फिर मैं इसमें हल्दी डालूँगी। तो मिर्ची जो है वो हमारे यहाँ बहुत कम खाते हैं, तो लाल मिर्ची तो डाल नहीं रही, एक हरी मिर्ची डाल दी थी तो उसी से काम हो जाएगा। और ये लौकी है, ये मैंने काट करके पहले ही रख दी थी, तो इसको डाल दूँगी। और नमक डाल दिया है बस, इसके अलावा और कोई मसाले नहीं डालूँगी। मैंने कुकर का ढक्कन बंद करके इसको सिम पे ही छोड़ दिया है। <coughs> अब एक सीटी आने तक का वेट करूँगी, <coughs> जब तक मैं बादाम है इनको छील लेती हूँ। सुबह सुबह ना काफ़ी चीज़ें हो जाती हैं जब हमें लगता है ना कि हाँ इतने बजे तक हमें काम करना है। अगर कोई टाइम लिमिट ना हो तो फिर आप धीरे धीरे करते रहो। उसके बाद मैंने पानी रख दिया है गर्म पीने के लिए, क्योंकि अगर ज़ुकाम है ना तो इतनी असर कोई चीज़ नहीं लग करती है। आप चाय पी लो या गर्म दूध पी लो, लेकिन गरम गरम पानी पियो तो आराम मिलता है। मेरे गला ना इतना दुख रहा है, जैसे पक गया हो, बहुत दुख रहा है। और साथ ही मैं उनके नाश्ते के लिए ओट्स बना लूँगी। वैसे मैं दलिया बनाती हूँ, कभी-कभी ओट्स बना लेती हूँ, तो अभी मैं ओट्स बना लूँगी। और इनको क्या है ना, इनको ऐसा जो थिक होता है ना ओट्स, ऐसे नहीं पसंद। ये ना ऐसे खाते हैं जैसे बिल्कुल पतला पानी जैसा बना देते हैं ना, ताकि वो फटाफट फिर पी जाए। और ओट्स बन रहे हैं, उसके साथ ही मैं आटे को गूँथ लूँगी। पतले ओट्स बनाने का मेरा ये भी कारण है, अगर मैं थोड़े थिक बनाती हूँ ना तो ये क्या है, लेट हो रहा हूँ, लेट हो रहा हूँ, नहीं खा के जाते। पतले बनाती हूँ तो उसको पी करके चले जाते हैं। आटा मेरा गुथ गया है, इसके साथ ही अब इनके जगने का टाइम हो गया तो इनके लिए मैं नींबू पानी बना दूँगी। वैसे ये अभी नहीं पियेंगे, थोड़ी देर बाहर एक्सरसाइज करके आएंगे तभी पियेंगे। नींबू का जो रस होता है उसको मैं थोड़ा सा एक्स्ट्रा एक गिलास में निकाल करके फ्रिज में रख देती हूँ, ताकि मुझे जब भी काम पड़े तो तुरंत मैं बना दूँ। और ये शहद <coughs> बाहर चींटियाँ बहुत है, इसीलिए मैं इसको फ्रिज में रख देती हूँ, तो थोड़ा सा जम गया है तो मैं उसको दबा करके निकाल रही हूँ। तो नींबू पानी भी बन गया, मैं इनको जगाने जाऊँगी और फिर मैं रोटी बनाऊँगी, क्योंकि <clears throat> काफ़ी टाइम हो गया था और इनके ऑफिस का टाइम भी होने वाला है, तो मैं फटाफट फटाफट रोटियां बना लूँगी। जब ना तबीयत सही होती है ना तब सब कुछ करने में अच्छा लगता है, मन भी लगता है। और जब तबीयत सही नहीं होती ना तो मन भी नहीं लगता और कुछ भी अच्छा नहीं लगता। और अभी बज रहे हैं सुबह के आठ और काफ़ी तेज़ धूप निकल चुकी है। और ये मैंने इनके ब्रेकफास्ट के लिए ओट्स फ्रूट्स रख दिए हैं, कुछ ड्राई फ्रूट्स रख दिए हैं, जो इनको खाना होगा वो खा जाएंगे। वैसे ये खा के सिर्फ फ्रूट्स गए थे, ओट्स को छोड़ गए थे। बोल रहे थे कि मतलब तुम्हारी तबीयत सही नहीं है, शाम को कुछ मत बनाना, मैं इन्हीं को आके खा लूँगा। इधर मेरा दूध आ गया था और जो दूध वाले भैया हैं वो छः बजे ही दे जाते हैं, लेकिन मैं फ्रिज में रख देती हूँ, तब गर्म नहीं करती हूँ। तो इनके जाने के बाद में फिर आराम से ये सारी चीज़ें मैं करती हूँ। तो दूध में मतलब मैंने डाल दिया और उसके बाद में मैं थोड़ा सा पानी करके डाल देती हूँ पैकेट में ताकि जो थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा दूध होता है ना, वो भी निकल जाता है। <clears throat> तो एक किलो ही दूध लेती हूँ मैं। और ये जो है गाय का दूध है पैकेट का। आप कोई भी ले लीजिए जो पैकेट दूध होते हैं, मुझे तो सभी सेम ही लगते हैं, कोई फ़र्क नहीं लगता है। कभी कभी कम पड़ जाता है या आता नहीं है तो मैं नीचे दुकान से ले आती हूँ। फिर थोड़ा बहुत जो पानी और दूध <clears throat> टपक ही जाता है उसको मैं साफ़ कर दूँगी और बिल्कुल कम पे कर दूँगी मैंने। अगर आप गैस पे भी गर्म कर रहे हैं तो बिल्कुल कम पे करके गर्म कीजिए। इससे क्या है ना, मलाई अच्छी निकलती है। तो मेरे को तो इसमें से मलाई भी निकालनी होती है, घी मैं ख़रीदती नहीं हूँ, इसमें से जो भी जितना भी निकलता है उसी से काम चलाती हूँ। दूध गर्म हो रहा है, वो अच्छे से धीरे धीरे गर्म होगा, उसमें टाइम लगेगा जब तक मैं डस्टिंग कर लूँगी। और उसके बाद फिर डस्टिंग कर ली थी मैंने पूरे करके, फिर मैं झाड़ू लगाऊँगी। और मुझ पर सच में बिल्कुल भी नहीं खड़ा हुआ जा रहा था, मैं धीरे धीरे इसीलिए काम कर रही थी, क्योंकि अगर तबीयत सही नहीं है जाके सो जाओ, काम ना करो तो भी अच्छा नहीं लगता ना कि यार मतलब ये पढ़ाई ये पढ़ाई करना तो हमें ही है, और हम ही जब घर को गंदा रखेंगे तो फिर <clears throat> कौन करेगा, कैसे काम चलेगा। तो धीरे धीरे मैंने पूरे घर में झाड़ू लगा दी थी और मतलब हाथ भी इतने ज़्यादा दर्द हो रहे थे ना कि झाड़ू भी पकड़ने में मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मैंने पता नहीं कितनी भारी चीज़ पकड़ रखी। <coughs> तो बस झाड़ू लगाने के बाद में मैं पोंछा लगा दूँगी और इसके बाद में मुझे कपड़े भी धोने हैं। वैसे मैं ना धोती आज, लेकिन ये इनके ऑफिस के हैं, वो तो धोने पड़ेंगे और वो धोऊंगी, फिर उसके बाद प्रेस भी करनी है उन पर, क्योंकि इनको कल पहन के जाएंगे। और फिर वो धोऊंगी तो फिर ये लगता है कि जितने भी हैं सारे धो ही दूँ, आज काफ़ी कपड़े हो गए, बेडशीट है, चादर वगैरह। अगर आज नहीं धोती हूँ तो फिर कल के लिए फिर और हो जाएंगे, इससे अच्छा धो ही दूँगी। और पोंछे लगाने के बाद में कपड़े जो है मैंने <clears throat> धो लिए थे। कपड़े धो करके मैं बना रही हूँ अपने लिए चाय, क्योंकि गले में इतना ज़्यादा दर्द हो रहा है ना और सिर में भी, तो ये चाय क्या मतलब काढ़ा जैसी है। मैंने कुछ किशमिश और खजूर डाले इसमें, पानी में इलायची डाल दी और इसको अच्छे तरीके से मैं उबाल लूँगी कम से कम पंद्रह मिनट तक फुल पे, ताकि इसका जो भी रस है वो पानी में अच्छे से मिक्स हो जाए। <clears throat> फिर इसको मैंने मिक्सी में थोड़ी देर चला और लिया था एक मिनट तक, ताकि ये सभी चीज़ें पिस जाएं, कुछ भी वेस्ट ना हो, क्योंकि मैं छानूंगी तो सब निकल ही जाएगा। तो पीसने से क्या है, सारा रस इसी में रह जाएगा। उसके बाद में मैंने इसमें थोड़ी सी दालचीनी और काली मिर्च भी डाली थी क्योंकि वो एक पूरा काढ़ा जैसा बन जाएगा और उससे <clears throat> मुझे भी आराम मिलेगा सर्दी में। तो इनको डालने के बाद भी मैं इसे थोड़ी सी देर उबालूँगी जिससे ना ये और फिर उबालने के बाद में मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच चाय पत्ती। चाय पत्ती मैं बहुत ज़्यादा नहीं डालती, मुझे <clears throat> बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं लगती, इसीलिए थोड़ी सी ही डालूँगी बस। और आप देख सकते हैं इसमें उबाल आने लग गया है। तो बस ये इसी तरीके से उबलेगा। चाय आप अपनी पसंद की कैसी भी बना सकते हैं, लेकिन मैं तो चाय क्या काढ़ा ही समझ लीजिए, बस थोड़ा सा इसमें दूध और पत्ती डालूँगी। तो ये अच्छी तरीके से उबल रही है, उबल लेगी। तो फिर मैंने बस एक चम्मच ये थोड़ी सी चाय पत्ती डाल दी है और चाय पत्ती डालेंगे थोड़ी सी देर मैं और उबलने दूँगी ताकि जो चाय पत्ती है वो कलर छोड़ दे। उसके बाद थोड़ा सा दूध डाल रही हूँ और दूध डालते ही बंद कर दूँगी, नहीं तो क्या ये फट जाएगा। तो बस ये हो गया मेरा नाश्ता तैयार है। अब तक आपने मेरी video देखी, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। video को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।